हेलो दोस्तों, नमस्ते, कल आप सब लोगों को वापस से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Ask Saurabh में। दोस्तों आज का ये वीडियो हम लोग बनाने जा रहे हैं टॉट के ऊपर और टॉट के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर, जिनको मैं ब्रीफली आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। आप लोगों ने इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और इस वीडियो के बाद आपने सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या करना है, मेरे द्वारा बताए गए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे खुद सेल्फ स्टडी करनी है इन डिटेल, क्योंकि tort basically like its definition and like its system, it's an uncodified law और जो है इसका कहीं पे भी आपको कोई बेयर एक्ट वेयर एक्ट नहीं मिलेगा। तो बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना। बहुत सारे इंटरनेट पे, अ, अलग-अलग टॉपिक्स दिए गए हैं, but this video is totally eccentric from the entrance exam for the LLB preparations. Tort के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में मैं इसमें आपको बताऊंगा जो किसी भी एलएलबी प्रिपरेशंस के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हैं। उन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को थोड़ा ब्रीफली एक्सप्लेन करूंगा। तो आइए बिना किसी समय को वेस्ट करे चलते हैं मेरी प्रेजेंटेशन की तरफ और दे-, समझते हैं टॉट के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और उनको थोड़ा ब्रीफ में हम लोग समझते हैं। तो दोस्तों आइए बहुत ही ब्रीफ में जानते हैं टॉट के बारे में और टॉट के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में जो कि आपको एलएलबी ENTRANCE TEST के रिलेटेड बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो <clears throat> सबसे पहले हम लोग टॉट की एक डेफिनेशन को देख लेते हैं जो इंट्रोडक्शन में लिखी गई है। तो it talks about the word tort originates from a French language. तो ये बेसिकली मैंने लास्ट ईयर इतने मॉक टेस्ट दिए थे जिसमें मैंने बोला था कि टॉट किस लैंग्वेज का वर्ड है, and people were getting confuse, they were writing Latin, but tort basically originates from a French language जो कि लैटिन वर्ड टॉटम से इंस्पायर्ड है। तो basically the word totum is Latin word and tort is a French word. और इसका मतलब क्या होता है? अ रॉन्ग और अ इंजरी, यानी कोई रॉन्ग करना किसी के साथ या कोई इंजरी करना। तो टॉट का मतलब होता है काइंड ऑफ अ रॉन्ग और अ इंजरी। अब आ जाइए सेकंड पार्ट पे जो बताता है कि it's a breach of a duty which amounts to a civil wrong. Basically tort का जो प्रिंसिपल है वो ये बात कहता है कि there is an individual person and that person have a right, right as in, as in he have a right to enjoy property, he have a right to enjoy life, तो he have a right. And there is another person, like suppose this is A, then there is another person who is B, and that this person have a duty. The first person have a right, second person have a duty. Duty of what? Duty of taking care of this person's right. तो बेसिकली <clears throat> जो ए है उसके राइट्स होते हैं और जो बी है उसकी एक ड्यूटी है ए के राइट्स का टेक केयर करना। But in any case if B abridges his duty और don't follow his duty and breaks into A's right, then that thing amounts to tort.
Understanding? For an example, एक बंदा है जिसका एक घर है, उसके पास राइट है उस घर को इंजॉय करने का, बट कोई व्यक्ति है जो उसमें ट्रेसपास करता है और उस व्यक्ति को वो घर का इंजॉय नहीं करने देता, तो वो जो बंदा है वो एक टॉट कमिट कर रहा है, टॉट ऑफ अ ट्रेसपास। अब ये किसी का अगर घर है तो आपकी ड्यूटी है कि भैया आप इस घर के अंदर बार्ज नहीं कर सकते, आप इस घर के अंदर ट्रेसपास नहीं कर सकते, that's your duty. And what is its other person, it's right. So basically tort is nothing but a person duty towards others if affected, an individual who commits a tort called a tortfeasor or a wrongdoer. ठीक है, a tort arises when a person's duty toward other person is affected. So आपकी ड्यूटी है towards another person, it's right, and you affects it, then you have committed a tort. तो बेसिकली ये टॉट का प्रिंसिपल है जो मैंने बहुत ही शॉर्ट तरीके से आपको समझाने का यहाँ पे कोशिश किया। अब आइए चलते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। In this is if tort is committed by multiple individuals, यानी बहुत सारे लोग अगर टॉट कमिट कर रहे हैं then they are like joint tortfeasors. So it's, it's basically like joint liability की यहाँ पे बात हो रही है। Their wrong doing is called tortious act. तो जो गलत काम होता है टॉट के अंदर उसको क्या, क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है tortious act. And they can be sued jointly और इंडिविजुअली। तो ये जॉइंट टॉर्ट फीजर्स के बारे में बात हो रही है। अब इस पॉइंट को आप देखिए जो इसमें मेन बात हो रही है, the main aim of law of tort is to compensation of the victim, यानी जो विक्टिम है उसका कंपनसेशन होना चाहिए। जो आपको मैंने ए और बी के एग्जांपल से बताया, तो उसमें जो ए है, जो ए है उसको डैमेजेस मिलने चाहिए, उसको एक तरीके की रेमेडी मिलनी चाहिए। That is the main principle of tort कि जो ए है जिसका राइट इन्फ्रिंज हुआ है, जिसका, अ, जो वो राइट एंजॉय करना चाहता था दैट्स गॉट इन्फ्रिंज, तो उसको है डैमेजेस और रेमेडी मिलनी चाहिए। तो दोस्तों जिस प्रकार से जो टॉट है, it's not a codified law basically we can say, तो उसी तरीके से जो टॉट के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो भी बच्चों को कई बार एग्जाम्स में समझ नहीं आते, तो इसलिए मैंने एक छोटा सा वीडियो एक बनाया है जिसके अंदर मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को भी कवर कर रहा हूँ। अब टॉट के बारे में हल्का सा मैंने आपको आइडिया दे दिया। अब इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बात करूँ, सबसे पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपने पढ़ना है that's injuria sine damnum and damnum sine injuria. Latin में इसका मतलब है इंजरी, सिने का मतलब होता है विदाउट। आपने सुना होगा जब पार्लियामेंट में हाउस जब एक सेशन खत्म कर रहा होता है तो स्पीकर सिने डाई का एक जो है वो, वो देता है, कॉल देता है। तो सिने डाई का बेसिकली मतलब होता है विदाउट टाइम।
विदाउट टाइम, यानी वो अगला कब हाउस शुरू होगा ये वो नहीं बता रहा है। तो सिने डाई से ही जो सिन है उसका मतलब होता है बेसिकली विदाउट। तो यहाँ पे जब लिखा है इंजरी मतलब कोई इंजरी हुई है, डैमनम मतलब डैमेज। तो इंजरी पहला जो है वो हम पढ़ रहे हैं इंजरी विदाउट डैमेज, और जो अगला है वो है डैमेज, यानी डैमेज हुआ है बट कोई इंजरी नहीं हुई है, डैमेज विदाउट इंजरी। तो इसमें जो इंजरी है उसका मतलब क्या है, हमने क्या पढ़ा जो टॉट में इंजरी क्या होती है, इंजरी होती है राइट किसी बंदे का इन्फ्रिंज नहीं हुआ है, इन्फ्रिंजमेंट ऑफ राइट बेसिकली हम इसको हम लिखना चाहेंगे। तो इन्फ्रिंजमेंट ऑफ राइट जो होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, इंजरी, यानी किसी बंदे का जब राइट हर्ट हो रहा है तो वो इंजरी कही जाती है। तो इसके अंदर वो क्या कहने चाह रहा है, यानी किसी व्यक्ति को इंजरी हुई है बट डैमेज नहीं हुआ, और किसी व्यक्ति को डैमेज हुआ है बट इंजरी नहीं हुई। तो ये जो कंसेप्ट है ये इसके अंदर बताया गया है, और इसके दो बहुत इंपॉर्टेंट केसेस हैं, that's Gloucester Grammar and Ashbee versus White. अब इसके अंदर बेसिकली क्या होता है, जो एक एग्जाम्पल इसमें दिया गया है आ, कि इंजरी हुई और डैमेज नहीं हुआ, उसका एक एग्जाम्पल बेसिकली क्या है, एक वोटिंग राइट होता है, ठीक है, सपोजिटली एक वोटिंग राइट है आपका, ठीक है। अब आप वोटिंग राइट जो एशबे का मैं आपको जो ये केस बताने जा रहा हूँ इंजरी विदाउट डैमेज वाला, उसमें क्या होता है, वोटिंग राइट था, ठीक है, ए का, ए अपना वोट कास्ट करने वोटिंग सेंटर पे जाता है। वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे जो ऑफिशियल्स होते हैं वो उसे वोट देने से मना कर देते हैं, वो कहते हैं जी आप वोट नहीं दे सकते। तो इसमें ऐशे का जो मतलब ए है उसका वोटिंग राइट है, उसको वोट देने से मना कर दिया गया, तो ये एक इन्फ्रिंजमेंट ऑफ राइट हुआ, बट क्या इससे कोई डैमेज हुआ, यानी उस व्यक्ति को कोई मॉनेटरी डैमेज, कोई फिजिकल डैमेज हुआ? नहीं हुआ। तो इसमें जो इंजरी सिने डैमने का एक एग्जांपल मैंने आपको दिया है कि आप वोट डालने जा रहे हैं, आपके लीगल राइट का उल्लंघन हो रहा है, मगर कोई ऐसे आपको फिजिकली मॉनेटरी डैमेज नहीं हो रहा, तो that is injury without damage, और we can say injury sine damnum, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल हो गया। अब एक एग्जाम्पल हम लोग समझ लेते हैं हमारे सेकंड डैमेज विदाउट इंजरी का। तो डैमेज विदाउट विदाउट इंजरी में इसमें जो केस है ग्लॉस्टर ग्रामर स्कूल का, वो ये कहता है कि एक इंस्टीट्यूट है जो कि इंग्लिश पढ़ा रहा है, दैट्स एन ए, तो ये एक ट्यूशन इंस्टीट्यूट से हम मान लेते हैं, ठीक है। वहीं पे उसके साथ में एक इंस्टीट्यूट और आ जाता है बी, ठीक है, वो भी ट्यूशन देने लग जाता है।
अभी तक ए की दुकान बहुत बढ़िया चल रही थी, वो छः सौ रुपये में बच्चों को ट्यूशन्स पढ़ा रहा था। बी आता है और उसकी फ़ीस वो चार सौ कर देता है। और होता क्या है, जितने भी बच्चे ए में पढ़ रहे होते हैं that start going to B, और ए देखते देखते बी की संख्या तो बढ़ जाती है, मगर जो ए है उसकी संख्या घट जाती है। तो इसमें आप अगर नोट करेंगे तो A have went through a damage, A को नुकसान हुआ है, मगर the question is whether there is an injury. और इंजरी मैंने आपको क्या बताया कि किसी राइट का हर्ट होना इज कॉल्ड अ इंजरी। तो क्या इंजरी हुई है ए को? The answer is no, A का कोई इंजरी नहीं हुई है। Competition is a part of a constitution, competition is a part of a, the play, the business. तो where there is no injury but the damage is caused is known as damage without injury, और we can say damnum sine injuria. तो ये टॉपिक में जो बताने की कोशिश की गई है वो की गई है कि injury without damage is a tort, but until unless there is no injury there is no tort, चाहे आपको डैमेज हो गया हो, यानी damnum sine injuria is not a tort and injuria sine damnum is a tort. तो ये बेसिकली इस कंसेप्ट में आपको बताने की कोशिश की गई है ना हो, बहुत ही सिंपली तरीके से मैंने आपको समझा दिया हो। और ये मैंने इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है and this comes every time. And then there is a thing called vicarious liability. तो वाइकेरियस लाइबिलिटी बेसिकली फ्रेंड्स जो होती है that is basically liability which have been caused because of the relationship, because of someone else's act. तो इसमें जो इसके एसेंशियल एलिमेंट्स हम लोग वाइकेरियस लाइबिलिटी के देख रहे हैं that is are there must be a relationship of a some kind, the wrongful act must be related to a relationship, the wrongful act must be done with the course of employment, there should be a master servant relationship, principal liability for the act of his agent, liability of partners for each other's tort. तो बेसिकली दोस्तों वाइकेरियस लाइबिलिटी का जो कंसेप्ट है that talks about that a person is responsible for B person's wrong, यानी जो ए है वो रिस्पॉन्सिबल है बी पर्सन के रॉन्ग के लिए। यानी इसका अच्छा उदाहरण आपको ये बताते हैं कि एक बस ड्राइवर है एंड ये बस ड्राइवर एक कार को हिट कर देता है क्लैश हो जाता है इनका। तो इसमें जो बस ड्राइवर एक कंपनी है जो बेस्ट उसको हम लोग मान लेते हैं, तो इस इंसिडेंट के लिए, क्योंकि ये इंसिडेंट बस ड्राइवर से हुआ था, इसके लिए जो बेस्ट कंपनी है that is also going to be responsible because driver was on the course of employment, he was working in his employment और उसने एक इंजरी कॉज करी है दूसरे पर्सन को, उसके right of enjoyment of his car, तो उसकी कार हर्ट हुई है, तो जो भी डैमेजेस होंगे that damages will be shared or paid or whatever the thing will be, but A will be responsible for it even though A haven't done anything wrong. So this is the concept of vicarious liability. इसमें जो ये इंपॉर्टेंट बता रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि कोई भी व्यक्ति जो ये काम कर रहा है that person should have been doing that thing in the course of employment. Very important thing, course of employment यानी वो अपने काम को करते हुए करना चाहिए। अगर ये बस ड्राइवर बेसिकली जो ये बस ड्राइवर है ये अपने ऑफिस यानी वर्किंग आवर्स के टाइम पे नहीं, अपनी फैमिली के साथ एक पिकनिक पे जा रहा है, बट बेस्ट कंपनी की बस को लेके जा रहा है और फिर ये एक कार को हिट करता है, तो ये कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट के अंदर नहीं होगा और इसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बेस्ट कंपनी की नहीं, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी ड्राइवर की। तो ये कंसेप्ट जो कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट से यहाँ पे समझाने की कोशिश की जा रही है। और आपको वाइकेरियस लायबिलिटी के केस में कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट निकालना है या तो फिर आपको निकालना है द मास्टर सर्वेंट रिलेशनशिप, यानी दो बंदे आपस में रिलेटेड हैं, एक मास्टर है और दूसरा उसका सर्वेंट है। You have to establish this relationship. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वाइकेरियस लायबिलिटी के क्वेश्चंस हमेशा आ जाते हैं। ज़्यादातर इनके जो क्वेश्चंस हैं this questions comes on the legal principle basis, यानी आपको ये क्या कहते हैं प्रिंसिपल दे देंगे, एक प्रिंसिपल दे देंगे, उसके बेसिस पे एक लीगल जो है वो, अ, फैक्ट दे देंगे, and then you have to choose between A B C and D options. तो ये बेसिकली इसमें से आता है, टॉट के वाइकेरियस लायबिलिटी के मैक्सिमम क्वेश्चंस इससे आते हैं। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं मेरे, आप वो करेंगे, अ, कुछ मॉक टेस्ट पेपर्स उसमें आपको मिल जाएगा। Similarly less concept to the principle of volenti non fit injuria. तो इसमें ये कह रहा है to one who volunteers no harm is done, यानी अगर कोई व्यक्ति खुद ही अपने लीगल राइट को डैमेज करने के लिए, अ, उसको इंजर्ड करने के लिए वॉलंटियर कर रहा है, then that will not amount to any kind of tort. ठीक है, तो इसमें क्या क्या चीज़ आपको देखनी चाहिए, there should be a voluntary consent, express और इंप्लाइड दोनों हो सकता है। एक्सप्रेस मतलब कि आप किसी कॉन्ट्रैक्ट पेपर में साइन करके उसको बोल रहे हैं, और इंप्लाइड मतलब कि आपको पता ही था कि वो काम खतरनाक है, इनडायरेक्ट वे में आप वो कर रहे हैं। इसके दोनों एग्जांपल मैं भी आपको दे देता हूँ।
और आपको पता है कि there is an substantial knowledge of risk. For example expire, expressed और इम्प्लाइड में मैं आपको बताता हूँ। जैसे फॉर सपोजिटली आप जो एक प्लेन है, आप एक प्लेन से जंप करने जा रहे हैं, तो आपको पता है कि आप पैराशूट ग्लाइडिंग जब करेंगे तो आपका जो है एक्सीडेंट हो सकता है और आपको चोट लग सकती है। तो आप इसके लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं जिसमें आप अपना वॉलंटरीली कंसेंट दे रहे हैं, तो that will be expressed. But even if आप ये कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं कर रहे हैं, इससे इम्प्लाइड माना जाएगा कि आप जब कोई ऐसा एक्ट कर रहे हैं जिसमें डेंजर है इंजरी का, जिसमें आप विद कंसेंट, इंप्लाइड कंसेंट, यानी आप इस प्लेन पर चढ़ ही गए हैं कूदने के लिए, तो आप इंप्लाइड कंसेंट दे चुके हैं, तो आपको पता है कि भैया मैं इससे कूद, कूदूँगा तो there is a knowledge of risk कि अगर भैया पैराशूट नहीं खुला तो क्या होगा, अगर नीचे हवा तेज़ चल गई या कोई अनहोनी हो गई तो क्या होगा। तो आपको नॉलेज ऑफ जो रिस्क है जिसकी हम लोग बात कर रहे थे, आपको नॉलेज ऑफ रिस्क है तो भैया आपने अपना जो है वो वॉलंटरी इन्वॉल्वमेंट दे दिया है for this kind of incident, and आप पे टॉट, यानी जो भी व्यक्ति आपको ये जंपिंग करा रहा है, पैराग्लाइडिंग जो भी इसे हम कहते हैं, आप उसके लिए उस व्यक्ति को जिम्मेवार नहीं ठहरा सकते। तो basically voluntary nine non fit injuria is a kind of a defence. तो ये डिफेंस लिया जाता है basically while saving yourself from a kind of a tort. Then there is a principle of negligence. तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आपको बता रहा हूँ, ये जितने भी जो मैंने मार्क करे हुए हैं इस पेन से, तो ये जितने भी चीज़ें मैंने इस पेन से मार्क करी हुई हैं ये सारी इंपॉर्टेंट हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। आपको मैं ये यहाँ पे लिख रहा हूँ, if you guys can relate, ठीक है। तो जितने भी ये आपको इस पेन से मार्क करी गई चीज़ें हैं, these are the important topics, तो आपने इनको करना है। आ, ये मैं ब्रीफ में करा रहा हूँ, you can do it in detail from anywhere else you want. So let's go. अब प्रिंसिपल ऑफ नेग्लिजेंस बेसिकली क्या है, अगेन आपकी ड्यूटी ऑफ केयर है और आप उसको ब्रीच कर देते हैं तो जो लीगल डैमेजेस है that will be due to the breach of duty that one have to be paid. For example there is one road, ठीक है, ये रोड है, ऐसे बना लेते हैं। तो ये बेसिकली एक रोड है और रोड पे एक सीवर का ढक्कन है यहाँ पे, और ये ढक्कन का जो मेंटेन करने का ड्यूटी है वो है दिल्ली जल बोर्ड का। एक दिन क्या होता है, ये ढक्कन अपनी जगह से हट जाता है और यहाँ पे एक बड़ा सा हॉलो वो बन जाता है। एक कार है जो आती है यहाँ पे and that goes into this big drain. So what is this? तो ये दिल्ली जल बोर्ड की ड्यूटी थी और उन्होंने क्या करा, नेग्लिजेंस करा अपनी ड्यूटी को फॉलो करने से। तो यहाँ पे टॉट क्रिएट होएगा and that tort will be created for Delhi Jal Board and that person whose car it is and who met an accident will be accountable for damages. तो बेसिकली नेग्लिजेंस के जो एसेंशियल फीचर्स हैं, there should be a duty, एक ड्यूटी होनी चाहिए, उस ड्यूटी का ब्रीच, सॉरी, उस ड्यूटी का ब्रीच होना चाहिए, यानी वो ड्यूटी जो है वो ब्रीच होनी चाहिए और कोई डैमेज कॉज होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, यही रोड पे एग्जाम्पल ले लेते हैं कि इस रोड पे ढक्कन था, ये बड़े टाइम से खुला हुआ है, बट ड्यूटी थी दिल्ली जल बोर्ड वालों की, उन्होंने इसे नहीं देखा, ब्रीच हो रहा है क्योंकि ढक्कन खुला हुआ है, दो दिन हो, चार दिन हो गए हैं, बट द पॉइंट इज किसी का एक्सीडेंट नहीं हुआ, कोई डैमेज नहीं कॉज हुआ, तो हम नेग्लिजेंस कॉज नहीं कर सकते। तो ये तीनों कंडीशंस का which I have talked here, duty, breach and damage, ये तीनों का मिला होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तीनों का टिक होना ज़रूरी है to cause a person accountable under negligence. ठीक है, तो this is basically negligence and I hope आप लोगों को ये समझ आया हो, क्योंकि negligence is a very important topic and बहुत ज़्यादा इसे पूछा जाता है। अब आप न्यूसेंस पे आ जाते हैं, तो न्यूसेंस की बात हो रही है। न्यूसेंस भी दो तरीके के होते हैं, then there is public nuisance and there is private nuisance. आपको दोनों के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो न्यूसेंस बेसिकली क्या होता है, it's an interference, interference with the right to enjoyment of a land large number of people, thereby causing inconvenience and annoyance. किसी व्यक्ति को इनकन्वीनियंस एंड अनॉयंस कॉज हो रही है, ठीक है, उनके एंजॉयमेंट में, तो that is called to be a nuisance. Example भी देखो यहाँ पे दिए गए हैं। Example is like firework in the street, construction of a structure in the middle of the public way, obstructing the passage of the people. यानी आप ए है और बी है, तो ये आपका घर है, आप यहाँ पे डीजे बजा रहे हैं बहुत ज़ोर से, कब? रात के दो बजे, ठीक है। और ये बंदा जो यहाँ पे ए है, the he is trying to sleep, तो आप जो है एक न्यूसेंस कॉज कर रहे हैं into in this person's enjoyment of sleeping. तो न्यूसेंस भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, इसके ऊपर भी क्वेश्चंस आते हैं, so you should do nuisance. अच्छा, then the second topic is trespass. देखो दोस्तों, ट्रेसपास और न्यूसेंस में फर्क क्या है कि जो ट्रेसपास है उसमें there should be an object travelling into other person's property, other person's object travelling into other person's property और his place of enjoyment, ठीक है। But when it, when we talks about nuisance, nuisance में ऐसा जरूरी नहीं है। It should not, <coughs> there can be easily non travelling of any object. Basically कोई भी ट्रैवलिंग की जरूरत नहीं है, सिर्फ साउंड आप बेसिकली कर रहे हैं, तो कोई फिजिकल ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है। आप न्यूसेंस किसी बंदे को without travelling of any physical object भी कर सकते हैं। बट ट्रेसपास में there should be unjustifiable physical encroachment of land of one person by another person. Its person directly enters upon another person's land without permission or remains upon the land, then he is said to have committed the tort of trespass. दोस्तों, बहुत सारे ऑफेंसेस ऐसे हैं जो कि क्रिमिनल भी होते हैं और टॉर्टियस भी होते हैं। उसी में से एक जो है, uh, if I am talking about, तो ट्रेसपास क्रिमिनल भी होता है और टॉर्टियस भी होता है। सिमिलरली डेफेमेशन क्रिमिनल भी होता है, टॉर्टियस भी होता है। तो आप कंफ्यूज ना होए। टॉट, टॉट बेसिकली एक सिविल रॉन्ग हो जाता है, तो वो डिपेंड करता है केस के ऊपर कि कब आप उसको क्रिमिनल ले जा सकते हैं, कब आप उसे टॉर्टियस ले जा सकते हैं, क्योंकि क्रिमिनल केसेस जो होते हैं वो बहुत ही कोडिफाइड वे में उनको डील करा जाता है, इसलिए कई बार लोग जो होते हैं टॉर्टियस सिविल वे में ले जाते हैं, क्योंकि सिविल जो है वो बेसिकली कोडिफाइड नहीं है and they account for in unliquidated damages, तो जो है वो बहुत ही लोग उसको अपना टॉर्टियस में ले जाते हैं। इसी तरीके से ट्रेसपास क्रिमिनल भी है और टॉर्टियस भी है। Then there is one other important topic, it's a strict liability and it's an absolute liability. So, uh, ये लास्ट, uh, important topics में से एक है और बहुत अच्छा टॉपिक है। Strict liability basically talks about at times a person may be held responsible for doing wrong even though there had no negligence on his part और नो इंटेंशन। तो आप ऊपर देख सकते थे नेग्लिजेंस वाले केस में भी इंटेंशन जो था वो मिसिंग था, बट स्टिल बंदे को अकाउंट करा गया। बट यहाँ पे जो हम स्ट्रिक्ट लायबिलिटी की बात कर रहे हैं, यहाँ पे आपका इंटेंशन भी नहीं था, आपका नेग्लिजेंस भी नहीं हुआ टू do such wrong, और even if you had taken necessary steps to prevent such wrong from happening, this is known as the principle of strict लाइबिलिटी। और बेसिकली जो स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी और एब्सोल्यूट लाइबिलिटी हैं, इन लोगों को हम एक और वर्ड से भी जानते हैं, basically they are no fault liabilities, यानी आपका कोई फॉल्ट ही नहीं था बट फिर भी आपको टॉट देना पड़ेगा। ये जो है बेसिकली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, इसमें एग्जांपल से मैं आपको अभी बताऊंगा, बट आप एब्सोल्यूट लाइबिलिटी में आ जाए। एब्सोल्यूट लाइबिलिटी जो है वो बहुत ही ज़्यादा strict form of strict liability है, ठीक है। It refers to a no fault theory liability in which the wrong doer held absolutely liable for the act of omission और commission without any defences which are available to the rule of strict liability. तो बेसिकली दोस्तों ये मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक बताता हूँ, इसलिए I am not going into, I am not going into the deep things. Strict liability have few defences. आप पढ़ेंगे तो स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी के पांच डिफेंसेस हैं, तो कुछ डिफेंसेस जो स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी के हैं उसके अंदर आप स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी से बच सकते हैं, ठीक है। But absolute liability have no defences, और ये बहुत ही स्ट्रिक्ट होती है, जिसके अंदर हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस था, दैट्स भोपाल गैस ट्रेजेडी का केस था। That case comes under the absolute liability. तो ये इस केस के अंदर बेसिकली आपको पता ही होगा कि गैस लीक हो गई थी एक भोपाल की फैक्ट्री में से और बहुत सारे लोगों की जान चली गई थी। ऑफ कोर्स जो ओनर्स थे उसके, they must not have any intention और ना ही उनकी कोई गलती हुई होगी, बट स्टिल एक इंजरी कॉज हुई और वो डैमेज इसके लिए लाइबल हैं क्योंकि वो एब्सोल्यूट लाइबिलिटी में आ गए हैं। तो ये बेसिकली दोस्तों मैंने आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पे कराने की कोशिश करी, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया प्रिंसिपल ऑफ वाइकेरियस लाइबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे जरूर पढ़ें और डिटेल में पढ़ें। Principle of volunteer non fit injury is very important, principle of negligence is very important, principle of nuisance is very important, principle of trespass is very important, principle of strict liability is very important, strict liability, principle of no fault liabilities is very important, जिसके अंदर हम लोग कवर कर चुके हैं strict liabilities and absolute liabilities को। तो क्योंकि टॉट बेसिकली कहीं पे भी कोडिफाइड नहीं है, इस छोटी सी प्रेजेंटेशन के थ्रू मैंने आपको बहुत डिटेल में बताने की कोशिश करी कि टॉट के कौन से टॉपिक्स को आपको कवर करना चाहिए when you are preparing for a law entrance exam.
दोस्तों आई होप, उम्मीद करता हूं आपने बहुत ही कम समय में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और टॉट को ब्रीफली समझ लिया है। अब as I said in the beginning of the video, now you have to do a self study and research study on all these topics and make sure कि आप किसी भी टॉपिक को नहीं छोड़ें। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, हर साल क्वेश्चन में आ, पेपर में आते हैं एंड आप अपनी प्रिपरेशन को बिल्कुल एनहेंस करें while covering all these topics. And here Saurabh Kharwal signing off, take care and bye bye.